हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं मुकेश चौधरी और आपका बहुत बहुत स्वागत है स्टडी विद एम के चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में अपन बात करेंगे पीटीटी 12 मई 2019 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसके बारे में, क्योंकि दोस्तों पीटीटी की काउंसलिंग डेट आ गई है। उसके बाद से काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर काउंसलिंग के बारे में हमको कुछ जानकारी दीजिए कि हम किस प्रकार से काउंसलिंग कराएं और किन किन बातों का उसमें ध्यान रखें। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको मैं उसी संबंधित पूरी जानकारी दूंगा कि आपको किस प्रकार काउंसलिंग करवानी है और कौन-कौन सी बातों को आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ताकि आपको कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और दोस्तों उससे पहले आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल बटन है उसको दबाकर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में घंटी का बटन है उसको दबा लीजिए, ताकि जैसे ही नई वीडियो डालो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके।
Hold me close till I get up. Time is.
तो दोस्तों सबसे पहले आपको P T T दो हज़ार उन्नीस डॉट ओ आर जी लगाकर इसकी वेबसाइट ओपन करनी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पर नीचे सारी गाइडलाइन देख सकते हो। इन्होंने यहाँ पर इम्पोर्टेंट शेड्यूल के नाम से एक टेबल दे रखी है, इसमें सारी जानकारी दे रखी है कि रजिस्ट्रेशन फॉर ऑनलाइन काउंसलिंग कि आपसे आपकी कब से काउंसलिंग प्रारंभ हो रही है। तो आप डेट देख सकते हो पच्चीस छः दो हज़ार उन्नीस से लेकर पाँच सात दो हज़ार उन्नीस तक आपकी यहाँ पर काउंसलिंग की डेट रहेगी दोस्तों। ये साफ साफ आप यहाँ पर देख सकते हो। और फीस के बारे में भी आपको यहाँ पर बता रखा है कि पाँच हज़ार फीस है, ऑनलाइन या बैंक से आप यहाँ पर जमा करवा सकते हो दोस्तों। इसी प्रकार जो टू ईयर बी एड के लिए कोर्स के लिए यहाँ पर दे रखी है काउंसलिंग की डेट एक सात दो हज़ार उन्नीस से लेकर दस सात दो हज़ार उन्नीस तक, उसमें भी आपको दोस्तों पाँच हज़ार रुपये की फीस पे करनी होगी। वही सेम प्रोसेस दोस्तों ऑनलाइन या बैंक के माध्यम से दोस्तों। ये तो हो गई दोस्तों यहाँ पर नॉर्मल जानकारी जो सभी स्टूडेंट को लगभग पता चल गई होगी दोस्तों। अब दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर इन्होंने दो यहाँ पर लिंक जारी किए हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। पहला लिंक है for B A B Ed student के लिए और सेकंड है दोस्तों for B S C B Ed student के लिए। यहाँ पर दोस्तों इस लिंक पे क्लिक करके काउंसलिंग आप करवा सकते हो किसी भी ई मित्र से दोस्तों। आप देख सकते हो दोनों लिंक अभी न्यू हाल ही में इन्होंने यहाँ पर अपडेट किए हैं दोस्तों। अब दोस्तों इसमें अपन बात करते हैं कि जो स्टूडेंट काउंसलिंग करवाने जाएंगे वो क्या-क्या सावधानियाँ रख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये सलाह देता हूँ कि आप एक अनुभवी जो ई मित्र है उसी से आप संपर्क करें, उसके पास ही जाकर आप काउंसलिंग करवाएं। जो ई मित्र संचालक है उसको इसके बारे में नॉलेज नहीं है, उससे आप काउंसलिंग बिल्कुल भी मत करवाइए, क्योंकि दोस्तों आपकी काउंसलिंग रद्द हो सकती है, क्योंकि दोस्तों इसमें काफ़ी सावधानियां रखनी होती है दोस्तों। अब दोस्तों सेकंड बात है ये है कि आप जब भी काउंसलिंग करवाएं, आप जो कंप्यूटर है उसकी स्क्रीन पे आप अपना ध्यान रखें दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हो सकता है जो मित्र संचालक है जो वहाँ पर ऑपरेटर बैठा है उससे भी गलती हो सकती है किसी भी डेट ऑफ बर्थ के अंदर या अपने नाम एड्रेस वगैरह में। तो आप साथ साथ में देखते रहिए दोस्तों कि वो सही भर रहा है नहीं या नहीं भर रहा है। उसके बाद दोस्तों अपन बात करते हैं इसमें कि जो कॉलेज लिस्ट है उसको आप एक बार देख लीजिए। आपको पाँच दस मिनट का समय लगेगा, उसको आप एक बार पूरी देख लीजिए कि कौन-कौन सी कॉलेजें हैं और कौन-कौन से ज़िले में है, क्या-क्या नाम से है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आप जब कॉलेज चूज़ करो, सबसे पहले आप ध्यान रखें कि आप जिस ज़िले से बिलोंग करते हो उसी के आप कॉलेज वहाँ पर सिलेक्ट करिए दोस्तों। ओनली मेल, अगर मेल स्टूडेंट है तो मेल सेलेक्ट करिए, फीमेल है तो फीमेल सेलेक्ट करिए। उसके बाद दोस्तों जो आपके आसपास जितनी भी कॉलेज हैं उनका आप चयन करिए। ऐसे दोस्तों सभी जितने भी कॉलेज हैं उन सबको आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। क्योंकि दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट ये सोचते हैं कि कुछ चालीस या पचास कॉलेज कॉलेज वो सिलेक्ट करके छोड़ देते हैं, उसके बाद वो सिलेक्ट नहीं करते हैं, उनका नंबर नहीं आता है। क्योंकि दोस्तों इसमें रीज़न ये होता है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि जैसे कि आपने सारी कॉलेज चूज़ कर दी और हो सकता है एक या एक कॉलेज में आपका चयन हो जाए दोस्तों, तो आपको सभी वहाँ पर कॉलेज हैं वो सिलेक्ट करनी है दोस्तों। फिर दोस्तों सेकंड बात यह है कि जो स्टूडेंट पाँच हज़ार रुपये वहाँ पर पे कर रहा है और उसका नंबर नहीं आया, जैसे फर्स्ट लिस्ट निकलेगी उसके बाद सेकंड लिस्ट, थर्ड लिस्ट, तीन लिस्ट यहाँ पर आती थी हमेशा और अब की बार भी आएगी। हो सकता है अब की बार एक लिस्ट और बढ़ जाए दोस्तों, फोर्थ वेटिंग लिस्ट भी आ सकती है। तो दोस्तों पाँच हज़ार रुपये जो जमा करा रहा है, जैसे उसका नंबर नहीं आया चारों लिस्टों के अंदर, तो दोस्तों उसको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसके पाँच हज़ार रुपये कुछ शुल्क यानी सौ या पचास रुपये कम होके वापस उसके या तो बैंक अकाउंट में आ जाएंगे या उसके पास डाक द्वारा बाई पोस्ट चेक आ जाएगा दोस्तों। रही दूसरी बात दोस्तों कि जिन स्टूडेंट ने पाँच हज़ार रुपये जमा करवा दिए हैं और उसका सिलेक्शन हो गया और वो कॉलेज ज्वाइन नहीं करता है दोस्तों, तो उसके पैसे बिल्कुल भी वापस नहीं आएंगे दोस्तों। तो सोच समझ के आप काउंसलिंग करवाना दोस्तों। फिर उसके बाद क्या होता है दोस्तों, काफ़ी स्टूडेंट ये सोचते हैं कि जैसे मैंने वहाँ पर कॉलेज सेलेक्ट कर ली और मेरा वहाँ पर चयन हो गया, उसके बाद मेरे को महाविद्यालय आवंटित हो जाता है। फिर वहाँ पर जो बाईस हज़ार कुछ समथिंग फीस दे रखी है दोस्तों, वो वो वहाँ पर जमा करवा देता है और उसके बाद उसको ज्वाइन नहीं करता है। तो दोस्तों इस स्थिति में भी आपकी जो फीस है बिल्कुल भी वापस नहीं लौटाई जाएगी और आपको सत्ताईस हज़ार रुपये का वहाँ पर नुकसान झेलना पड़ सकता है दोस्तों। तो दोस्तों मैं ये सभी स्टूडेंट को बोल रहा हूँ जो दो वर्षीय बीएड करना चाहते हैं और जो चार वर्षीय बीएड करना चाहते हैं, उन सभी के लिए ये मैं जानकारी आपको दे रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार आप इन सभी बातों को ध्यान में रखकर आपको काउंसलिंग करवानी है दोस्तों। और जो भी आपके मन में कोई भी डाउट हो दोस्तों, तो आप कमेंट करके ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो, मैं उसका उत्तर देने की पूरी कोशिश करूंगा। और दोस्तों किसी भी जानकारी से संबंधित आप इस ऑफिशियल वेबसाइट पे ही विजिट करना दोस्तों, नहीं कि किसी दूसरी वेबसाइट पे आप जाके जो गलत इन्फॉर्मेशन है उसको रीड करके आप भ्रमित हो जाते हो कि इसका रिजल्ट ये इतनी बजे आएगा। जैसे अभी बीएसटीसी के स्टूडेंट भ्रमित हो रहे हैं कि पच्चीस को आ जाएगा, सत्ताईस को आ जाएगा। तो दोस्तों अभी तक ऑफिशियल कुछ भी जानकारी नहीं आई है तो अपन कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट पे जाके आप यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट डाउनलोड में सारी जानकारी दे, दे रखी है, online counselling schedule, online counselling information, notification for E W S. और दोस्तों इसमें एक बात और है कि जो भाई ई डब्ल्यू एस से बिलोंग कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर बेनिफिट मिल गया है क्योंकि उनको यहाँ पर रिजर्वेशन मिल गया और जो एमबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको भी यहाँ पर रिजर्वेशन मिल गया है दोस्तों। ये तो बहुत ही अच्छी खबर है दोस्तों उन स्टूडेंट के लिए दोस्तों। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। और दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आप किस पर चाहते हो, डॉक्यूमेंट्स से संबंधित जानकारी चाहते हो या दोस्तों और कोई अदर आप जानकारी चाहते हो पीटीटी से संबंधित, तो ज़रूर कमेंट करके मेरे को बताएं दोस्तों। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद।